पुल्द तो आज आपके लिए हैं एक मूबेबल डिस्प्लेइ जो कि आप आसानी से moving कर सकते हैं और यह transparent भी है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कि 1,2,3,4 करके यह counting हो रहे हैं तो यह मैंने 7 segment display बनाया है तो यह जो project है यह किस पकट से आसानी से हम लोग घर पे बना सकते हैं वो आज हम लोग सीखेंगे बहुत ही easy से तो चलिए देख design कर सकते हैं किसी भी प्रकार के गर्बर फाइल बोम फाइल यह सब कुछ आसानी से create कर सकते हैं इस software पे इस software के trial के लिए नीचे देवावा लिंक पे क्लिक करें तो display को बनाने से पहले display के अंदर क्या क्या रहते हैं वो हम लोग को समझना होगा तो सबसे पहले हम लोग जो पॉलरेजर इसमें से light गुजर रहा है और moving करने पर light नहीं गुजर रहा है यह black हो जा रहा है तो इसको हम लोग पॉलरेजर बोलते हैं तो इसको हम लोग कहां से ले सकते हैं वो आपको बताएंगे इस वीडियो में तो अभी देखे पॉलरेजर एक लगा दिया इस पे उस देखे बीच में जो आप देख रहे हैं यह जो माइनस के तरह दिखा दे रहा है वो होगा liquid crystal तो liquid crystal किस तपराकर से होगा मान लेजे इसके अंदर से hole है ठीक है तो जब भी इस तरह रहेगा तो light polarizer के अंदर से होके light यहां से अटक जाएगा light नहीं गुजरेगा तो जब भ देंगे तो magnetic field हो जाएगा होने के बाद क्या होगा सब लिकूअट पर इस तरह मुविंग हो जाएगा तो उन्सेश लेगा तो इस पर फिर जीथर ने के बार करने के बाद यहां ठीक हो है एक लाईग से पास करेगा तो हम लोग ты इसके अंदर से कोई भी चीज दिखाए देगा तो इस पकड़ से यह डिस्प्ले काम करते हैं तो हम लोग इसी पक्रिया को यूज करके हम लोग एक डिस्प्ले बनाएंगे आज तो चलिए शुरू करते हैं अचका प्रोग्रम तो यह जो डिस्प्ले आप देख रहे हैं इसक इस तरह डिस्प्ले किस पकड़ से हम लोग आसानी से घर पर बना सकते तो यह जो डिस्प्ले आप देख रहे हैं इसको आप बना भी सकते या खरीद भी सकते तो यहां पर दो कनेक्शन हमने लगा दिया जो कि पॉजिटिव और नेगटिव इस पर देना परेगा देने के अब यह पूरा का पूरा ब्लैक हो जाएगा और अगर पर वजर्ण नहीं देंगे तो यह इस तरह वाइट रहेगा तो आभी आपको दिखा दें तो दो क्लिप मैं यहां पर नेगटिव लगा रहा हूं यहां पर पॉजिव लगा रहा हूं तो अभी देखिएगा मैं अभ यह वाइट हो गया है तो अभी चलिए इसको हम लोग टेस्ट करके देखते हैं क्योfire तो कि अएट पिखिएग लेगा रहेगा थारा रहा है त сколько दोकर मपने तो रहें जिंशने लेगा रहें मैं तो कि देखियग लेगा रहें गरी लेट कि अ तो अभी जो मुने ग्लास फिट किया है उस ग्लास को हमने इस पैपर के अंदर फिट किया है दो पेपाद दूशाईग में इसे डाल दिया है और अंदर के तरफ सभी ग्लास हमने 7 सेगमेंट के तरह यूज किया है तो अभी हम लोग एक seven segment display इसमें बना दिया है अभी सभी वायर को हमने एक एक करको वायर निकला है और सभी नेगलिव को एक साथ हमने connection कर दिया है करने के बाद output पर एक नेगलिव निकला है और सभी के साथ एक करके जो कि साथ आउट्पूट इसमें से निकला है तो जब भी जो भी आउट्पूट पे पॉजिटिव डालेंगे और नेगेटिव पे जब बोटिस रहेगा तो जिस एलेडी पे होगा वही एलेडी ग्लू करेगा तो इस तरह आमने सेटन सेग्मेंट डिस्प्लेक बनाया है जो कि पर पानते सांकिट बहुत ही एजी है एक आडीनों के जरी हम लोग इसको बनाएंगे जो कि वान टू त्री फर करके इसे काउंटिंग होगा तो अब यह अपनों देख सेकते हैं यह जो मैंने स्कीन इस पर डाल दिया है इस पर सेबेंट सेग्मेंट डिस्प्ले मेंने बनाया है जो कि एक पैपर के अंदर मैंने इसको फीट किया है ठीक है तो सभी ग्लास पे हमने अलग-अलग सेबेंट सेग्मेंट का डिस्प्ले इसमें ड्रॉ किया है तो अभी इस पर पावर देते हैं देने के बाद दिखाएगा वान टू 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 करके यह एक एक करके यह उ प्रिनेसली होता रहेगा तो इस पर जो है यह एक पैपार का है हम लोग जो डिस्प्ले उस करते हैं वह तो सॉलिड होता है लेकिन यह पैपार है यह मूबिंग कर सकते हैं यह एक डेमू है जो कि मैंने घर पी बनाया है इसको और भी मोडिवाइक करेंगे और आपको दिख बना सकते हैं वो भी टांस्परेंट तो अगर वीडियो का चल लगा तो लाइक जुरू कीज़ेगा और अपने दोस्तों जरू शेयर कीज़ेगा अच्के लिए थेक्योस्तों बाइ झाल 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 झाल